जैसा कि आपने बताया था कि कम्प्यूटर में किसी प्रोग्राम पर कार्रे करने के लिए ओप्रेटिंग सिस्टम की आवशकता होती है। क्या आप हमें ओप्रेटिंग सिस्टम के बारे में विस्तार से बता सकती हैं। बिल्कुल रोहन, चलो हम ओप्रेटिंग सिस्टम के बारे में विस्तार से विचार करते हैं। ओप्रेटिंग सिस्टम एक प्रुग्राम है जो कम्प्यूटर के अन्य प्रुग्राम उसे पारस पर एक संबंध स्थापित करने में हमारी सहायता करता है। ओप्रेटिंग सिस्टम के बिना कम्प्यूटर बेकार है। कई तरह के ओप्रेटिंग सिस्टम उपलब्द होते हैं। ओप्रेटिंग सिस्टम प्रयोग करता वो कम्प्यूटर के मध्य एक माध्यम का कारे करता है। सभी प्रोग्रामों को चलने के लिए operating system की आवश्यक्ता होती है, परंतो operating system स्वता ही चालू होता है, computer को चालू करते ही operating system स्वता ही चालू हो जाता है. उप्रेटिंग सिस्टम के मुख्य कारे हैं यह कंप्यूटर को नियंत्रित करता है और उसके सभी भागों को उचित संबंध में लाता है यह उप्योग करता वह कंप्यूटर के मध्य पारसपरिक संबंधों को सुगम करता है यह input वह output यंद्रों को नियंत्रत करता है यह computer program के निश्पादन को नियंत्रत करता है यह computer की मुख्य memory के प्रयोग को व्यवस्थित रखता है यह file को व्यवस्थित रखने वह उनसे काम लेने में आपकी सहायता करता है ओपरेटिंग सिस्टम को दो भागों में वर्गिक्रित किया जा सकता है एक एक कर हम इनके बारे में विचार करते हैं character user interface CUI में किसी तरह के icon या चित्र नहीं होते है यह cable lake वह अक्षरों पर चलता है हम CUI पर लेखिये निर्देश जैसे rename, cls, cd, md और dir या directory पर command निर्देश दे कर कारेक कर सकते हैं CUI का एक उदाहरन है disk operating system graphical user interface GUI की प्रश्ट भूमी चित्रवाली होती है और साथ साथ बहुत सारे icon भी होते हैं GUI के उदाहरन है Windows XP, Windows NP, Windows 7 और Ubuntu GUI को पुनह दो भागों में विभाजित किया जा सकता है सामपत्तिक, मालिकाना, software और स्वतंत्र या मुक्त software मालिकाना software एक प्रकार का computer software है जिसकी अनुग्यप्ति, copyright धारक के विशिष्ट कानूनी अधिकार के अधिकार के अधिन होती है मालिकाना software के उप्योग के लिए अनुग्यप्ति की आवश्चक्ता होती है जो उसकी फीस देने या भुक्तान करने के बाद ही प्राप्त होता है इनका प्रयोग वैद अनुग्यप्ति के बाद ही किया जा सकता है उप्योग करता इनको न तो परिवर्तित न साज़ा कर सकता है ना ही पढ़ सकता है और ना ही पुनर्वित्रित कर सकता है मालिकाना software के सामाने उधाहरन है Microsoft, Apple, INC, IBM, Operating System व यूनिसस स्वतंत्र या मुक्त software वे software हैं जिनको उप्योग करता इंटरनेट से बिना किसी फीज के डाउनलोड कर सकता है यह एक खुले लाइसेंस स्रोत के तहत उपलब्ध होते हैं जो उप्योग करता को software परिवर्तित करने, साज़ा करने और पुनर्वित्रित करने की आजादी देता है यदे भी परिवर्तन करने के लिए कॉपिराइट अधिकार नहीं दिये गए होते हैं स्वतंत्र या मुक्त सौफ्ट्वेर के सामान्य उदाहरन है Unix, Linux, Aurora UX और हमें Microsoft Windows के बारे में जानना चाहिए जो की सबसे ज्यादा प्रशुलित ओपरेटिंग सिस्टम है अरे हाँ, मैंने Microsoft Windows के बारे में बहुत सुना है Microsoft Windows, Microsoft द्वारा विकसित किये गए एवं बेचे गए graphical interface ओपरेटिंग सिस्टम की श्रंखला है अधिकतर जिन कंप्यूटरों का हम प्रयोग करते हैं उनमें Microsoft Windows का ओपरेटिंग सिस्टम पूर्वस्थापित होता है यदि आपके कंप्यूटर में Windows ओपरेटिंग सिस्टम नहीं है तो आप अनुग्यप्त प्राप्त सौफ्ट्वेर, प्रमानित सौफ्ट्वेर विक्रेता की यहां से खरीच सकते हैं इसके अतिरिक्त इस सौफ्ट्वेर को Microsoft की विब साइट से ऑनलाइन भी खरीदा चा सकता है GUI इंटरफेस प्रोग्राम प्रयोग करने वह उनको संगठित करने में आपकी सहायता करता है Windows विजिविग प्रकार के इंटरफेस होते हैं जिसका अर्थ है कि जो आप देखते हैं वही आप प्राप्त करते हैं यदि आपके कंप्यूटर का ओप्रेटिंग सिस्टम Windows है तो कंप्यूटर चालू करते ही सबसे पहले दिखने वाली स्क्रीन डेस्क्टॉप कहलाती है आप विंडोज डेस्क्टॉप का प्रयोग सभी प्रोग्राम संचालित करने संगठित करने में कर सकते हैं डेस्क्टॉप दो भागों में विभाजित होता है मुख्य भाग या विंडोज डेस्क्टॉप तथा टास्क बार नीचे पतली पट्टी को टास्क बार कहते हैं टास्क बार में स्टार्ट बटन होता है जिसके जरिये हम कम्प्यूटर के अन्य प्रोग्रामों तक पहुँच सकते हैं टास्क बार की प्रिष्ट भूमी को वॉल पेपर कहते हैं कंप्यूटर आरंब करने पर सबसे पहले दिखने वाली स्क्रीन डेस्क्टॉप कहलाती है डेस्क्टॉप पर दिखने वाली छोटे-छोटे चितर आईकॉन कहलाते हैं यह आईकॉन, फाइल, प्रोग्राम और फोल्टर के शोटकट चोटे रास्ते हैं जिनके जरिये इनमें आसानी से वह जल्दी से पहुँचा जा सकता है। स्क्रीन के सबसे नीचे क्षितिच के समानांतर पट्टी को टास्क बार कहते हैं। टास्क बार पर एक और स्टार्ट बटन और दूसरे तरफ कई छोटे छोटे आइकॉन वह शौटकट होते हैं। कम्प्यूटर पर चल रहे सभी उप्योजन वह प्रोग्राम टास्क बार पर आइकॉन के रूप में दिखते हैं। कंप्यूटर पर चल रहे सभी एप्लिकेशन वो प्रोग्राम इनी आइकॉन के द्वारा एकसेस उपयोग किये जा सकते हैं। टास्क बार कंप्यूटर पर चल रहे विभिन्न प्रोग्रामों में एक से दूसरे पर जाने का रास्ता उपलब्ध कराता है। यदि बहुत सारे एप्लिकेशन प्रोग्राम चल रहे हो और टास्क बार पर सभी आइकॉनों के लिए स्थान कम हो तो एक तरह के आइकॉन एक समूह में आ जाते हैं। स्टार्ट पेक्तन के द्वारा आप अन्य प्रोग्रामों वो सिस्टम की अन्य उप्योगिताओं का प्रेयोक कर सकते हैं। एक क्लिक में कम्प्यूटर को बंद कर सकते हैं। लोग ओफ या पुनह चालू कर सकते हैं। निम्न प्रक्रिया से आप अपने सिस्टम की तारीक वो समय परिवर्थित कर सकते हैं। पहले टास्क बार पर दाई और दिख रहे तारीक वो समय पर क्लिक करें। तब एक घड़ी वो केलेंडर प्रकट होगा। टास्क बार पर तारीक वो समय पर क्लिक करें। तब समय वो तारीक परिवर्थन लिंक पर क्लिक करें। तद पस्चाद समय वो तारीक परिवर्थन बटन पर क्लिक करें। समय वो तारीक निर्धारित करें। समय वयतारीख परिवर्थन को सुरक्षित करने के लिए हां पर क्लिक करें और समय वयतारीख डायलोग कोष्ट पर वापस आएं। परिवर्तन सुरक्षित करने के लिए हाँ पर क्लिक करें, समय व्यतारीक डायलोग कोश्ट को बंद़ें। डेस्क्टॉप दर्शाने वाली स्क्रीन का वह भाग है जिसे आप कम्प्यूटर लोगाउन करने पर देखते हैं। आईकॉनों के पीछे दिखने वाले चित्र, दर्शे को वाल पेपर, अत्वा डेस्क्टॉप की प्रिश्ट भूमी कहते हैं। जब आप अपने कम्प्यूटर को कुछ समय के लिए निश्क्रिय छोड़ देते हैं, तो एक चित्र अत्वा लेख की चल चित्र की प्रदर्शित होती है। इसे स्क्रीन सेवर कहते हैं। डेस्क्टॉप की प्रिश्ट भूमी परिवर्तित करना। आप अपने कम्प्यूटर के वॉल पेपर अथवा डेस्क्टॉप की प्रिश्ट भूमी आइकोनों को अपनी इच्छा के चित्र और दृश्ट से बदल सकते हैं। पहला डेस्क्टॉप के खाली स्थान पर माउस का दाया राइट क्लिक बटन दबाए। तत पश्चात सुची के वहक्तिक विकल्प पर क्लिक करें। तत पश्चात डेस्क्टॉप की प्रिश्ट भूमी लिंक पर क्लिक करें। तत पश्चात चित्र का चैन करें और उसे डेस्क्टॉप की प्रिश्ट भूमी की नियत करें। अंत में सेव या सुरक्षित बटन दबा कर परिवर्थनों को सुरक्षित करें। Screen Saver नियत करना यदि आप Desktop की Screen Saver परिवर्थित करना चाहते हैं, तो यह प्रक्रिया अपनाएं। पहला, Desktop के खाली स्थान पर उस माउस का दाया Right Click बटन दबाएं। तदपस्चाद सूची के वैक्तिक विकल्प पर क्लिक करें, तदपस्चाद डेस्टॉप की स्क्रीन सेवर लिंक पर क्लिक करें, तब स्क्रीन सेवर का डॉप डाउन मेन्यू पर क्लिक कर सूची से स्क्रीन सेवर चुने, तदपस्चाद स्क्रीन सेवर चालू करने के लिए कॉम्बो बॉक्स से प्रतिक्षा समय के मिनट निर्धारित करें। तत पेशाद प्रिव्यू बटन पर क्लिक कर स्क्रीन सेवर देखें। तब निर्धारित बटन पर क्लिक कर स्क्रीन सेवर को निर्धारित करें। अंत में सेव या सुरक्षित बटन दबाकर परिवर्तनों क सुरक्षित करें। अब रोहन यह याद रखें कि एक कंप्यूटर में ऑप्रेटिंग सिस्टम वो व्यक्तिकत कारिक्रमों के लिए उपलब्ध किसी सूचना को फाइल कहते हैं। एक फाइल, एक दस्तावेज, चित्र, संगीत या चलचित्र हो सकती है। धेर सारे फाइलों को एक स्थान पर रखने के लिए आप एक फोल्डर बनाते हैं। आप कंप्यूटर की किसी भी ड्राइव में फाइल या फोल्डर बना सकते हैं। फाइल या फोल्डर बनाने के पश्चात आप उसका नाम बदल सकते हैं। उसकी प्रतीली भी बना सकते हैं। उसे कहीं और पेस्ट कर सकते हैं। और उसे आवश्यक्ता अनुसार मिटा भी सकते हैं। हम किसी ड्राइव में एक नया फोल्डर कैसे बनाते हैं। आसान है, बस निम्न प्रक्रिया अपनाओ, पहले स्टार्ट बटन को दबा कर स्टार्ट मेन्यू को खोले, तब कम्प्यूटर विंडो या विंडोज एक्स्प्लोरर प्रदर्शित करने के लिए कम्प्यूटर पर क्लिक करें, तब डी ड्राइव में उपलब्द सामगरी दे इंटर दबाएं, आप फोल्डर के अंदर भी फोल्डर बना सकते हैं, जिसे सब फोल्डर कहते हैं, एक फोल्डर का चैन करें और उसे खोलें, उसमें खाली स्थान पर राइट क्लिक करें, तो पॉप अप मेन्यू प्रकट होगा, उसमें सबसे पहले नया पर क्लिक करें औ पहले, Start पटन को दबा Start मेन्यो को खोलें, तब Computer Window या Windows Explorer प्रदर्शित करने के लिए Computer पर क्लिक करें, तब D Drive में उपलब्ध सामगरी देखने के लिए D Drive पर क्लिक करें, तब जिस Folder को आप खोलना चाहते हैं, उस पर Double Click करें, उसे Folder के अंदर जिस Sub Folder या File को आप खोलना चा पर Double Click करें, फाइल या Folder को कैसे संरक्षित करें या नाम बदलें, जब आप D Drive में Folder या Sub Folder या File बनाते हैं, तो स्वच आलत रूप से New Folder या New Text Document के नाम से संरक्षित हो जाता है, Folder या Sub Folder या File का नाम बदलने के लिए उस पर Right Click करें, नए पॉप अप में नाम परिवर्थित करें, Rename चुने, नया नाम लिखें और Enter दबाएं, Folder या Sub Folder या File का नाम परिवर्थित हो जाएगा, Windows Operating System में कुछ सहायक सामगरी होती है, जो अत्यांत उप्योगी होती है, हम इन उप्योगी सामगरीयों में से कुछ के विशय में सीखते हैं, इन उप्योगी सामगरीयों को देखने के लिए निम्न निर्देशों का पालन करें, पहले स्टार्ट बटन को दबा कर स्टार्ट मेन्यू को खोलें, ततपश्चात माउस से All Program पर चिन्हित करें, उसके बाद Accessories पर क्लिक करें, यहाँ पर विभिन Accessories की सुची होती है, संब पेंट का प्रयोग रिक्त पेंट खेत्र में चित्रकारी करने अत्वा मुझूदा चित्र में चित्रकारी करने में कर सकते हैं, आप चित्र की प्रती लेकर किसी अन्य प्रलेक पर चिपका या पेस्ट कर सकते हैं हम पेंट का प्रयोग किस प्रकार करें? पेंट का उपयोग करनी के लिए सर्व प्रथम स्टार्ट बटन को दबा स्टार्ट मेनू को खोलें तद पश्चाद माउस से All Program पर चिन्हित करें उसके बाद Accessories पर क्लिक करें यहाँ पर विभेन Accessories की सूची होती है Accessories पर क्लिक करें और पेंट को चुनाव करें तब पेंट विंडो दिखने लगेगा आप देखेंगे कि पेंट विंडो चार भागों में विभाजित है पेंट बटन, क्विक एक्सेस टूल बार, ड्रॉइंग एरिया, एवं रिबन पेंट बटन के साथ आप कई तरह के कारेक कर सकते हैं पेंट बटन के विभिन विकल्प हैं खोलें, ओपन, नया, न्यू, सनरक्षित करें, सेव और चापें, प्रिंट क्विक एक्सेस टूल बार, अक्सर प्रयोग में लाई जाने वाले उपकरण जैसे सेव, रीडू और अंडू तुरंत उपलब्द कराने में आपकी सहायता करता है रिबन में दो टैब होती हैं, हूम और व्यू हूम टैब उन उपकरणों को उपलब्द कराता है, जो चित्र बनाने अथवा उसे सुधारने में प्रयोगत होते हैं यह क्लिप बोर्ड, ब्रश, टूल, शेप और कलर आधी होते हैं क्लिप बोर्ड में तीन विकल्प होते हैं, कट, कॉपी वपेस्ट जिन विकल्पों का प्रयोग कर, आप पेंट पर चुनी गई वस्तु को काट सकते हैं प्रतिलीपी या प्रतिबिम्ब बना सकते हैं, अथवा चिपका सकते हैं यह विकल्प एक ही विशे को कई बार प्रयोग करने में आपकी सहायता करता है प्रतिबिम्ब का चुनाव आपको उन विशियों को चुनने वा संपादित करने में सहायता करता है जिनको आप चैनित करना चाहते हैं, काट चार्ट करना चाहते हैं, आकरती में परिवर्तन करना चाहते हैं, अत्वा गुमाना चाहते हैं. उपकरण टूल का चैन आपको विभिन उपकरण उपलब्द कराता है, जिससे आप आकरती बना वसंपादित कर सकते हैं. यह उपकरण है पैंसिल, रंग भरना, लिखना, मिटाना, रंग उठाना और बढ़ा करना. ब्रश में नीचे की और खुलने वाला एक मेन्यू होता है, जिससे आप चित्र बनाने के लिए विभिन प्रकार के ब्रशों का चैन कर सकते हैं. आकृतियां विकल्प से आप अपने चित्र को विभिन आकृतियां दे सकते हैं. रंग विकल्प से आप अपने चित्र में विभिन रंग भर सकते हैं. दीदी, तुमने यह भी कहा था कि Microsoft Windows के विप्रीत यहां मुफ्त ओपरेटिंग सिस्टम भी उपलब्ध हैं. हाँ रोहन, Linux एक बहुत प्रसिद्ध मुक्त अथवा कुले स्रोध का अपरेटिंग सिस्टम है. यह सॉप्ट्वेर सबके लिए मुफ्त है और इंटरनेट से डाउनलोड भी किया जा सकता है. चलो हम इस पर नज़र डालते हैं. Linux, Unix, ओपरेटिंग सिस्टम एक बहुत ही जानामाना वर्जिन है, जो Linus Store Walls द्वारा विक्सित किया गया है. Linux, Microsoft Windows जैसे दूसरे ओपरेटिंग सिस्टम की तरह होता है. Linux की सबसे खास बात यह है कि यह बहुत ही गतिशील है. उपियोग करता इस सौफ्ट्वेर को विक्सित करने, संशोधन करने अथवा प्रसारित करने के लिए स्वतंत्र हैं. Linux को दो अलग तरीकों से प्राप्त किया जा सकता है. Free Download अथवा वितरन का उपियोग कर. Linux दुनिया भर में करोडों उपियोग करता हूं द्वारा सफलता पूर्वक उपियोग किया जा रहा है. Linux की सभी आवश्यक भागों को इंटरनेट से बिलकुल मुफ्त डाउनलोड किया जा सकता है. Linux उपियोग करने का एक वेकल्पिक रास्ता है जो विभिन कंपनियों द्वारा पेश किया जा रहा है. और जिसमें विभित प्रकार के एप्लिकेशन वो इंस्टॉल करने वाले प्रोग्राम जुड़े हैं जो Linux के अधिश्ठापन को आसान कर देते हैं. एक बहुत प्रसिद Linux का वितरन करता होता है जिसे Ubuntu कहते हैं, जो Conical Company द्वारा वितरित किया जाता है. अब हमें Ubuntu के बारे में सीखना चाहिए. Ubuntu एक स्वतंत्र मुक्त सौफ्ट्वेर प्लेटफॉर्म है, जो स्मार्टफोन, टाबलेट और कम्प्यूटर के द्वारा हर जगा चलाया जाता है. Ubuntu में एक Graphical User Interface या GUI होता है, जो इसे Windows अथवा Android जैसे दूसरे प्रचुलित ओपरेटिंग की तरह बनाता है. Ubuntu के वर्जिन 12.10 Default Desktop वातावरन के रूप में Unity का उप्योग करता है. Unity डेस्टॉप प्रश्ट भूमी और दो बार रखता है, जिसे Menu Bar और Launcher कहते हैं. Menu Bar डेस्टॉप के शीर्ष पर स्थित क्षेतिज पट्टी है. Launcher एक खड़ी पट्टी है, जो Menu Bar के बाहिं तरफ होती है. Menu Bar में सामाने कारे शामिल होते हैं, जो Ubuntu 12.10 में उप्योग होते हैं, जो Icons Menu Bar के दाहिने तरफ होते हैं, उसे संकेतक क्षेतर कहते हैं. Keyboard सूचक आपके Keyboard, Layout चुनने और Keyboard प्रात्मिक्ताओं को बदलने की अनुमती देता है. संदेश सूचक में सभी Social Application को शामिल किया जाता है, जो ततकाल Instant Messenger Client, Email Client, Micro Blogging Application और दूसरे समान Application को सम्मिलित रखता है. Network सूचक आपको तार्युक्त अथ्वा तार्मुक्त Network को आसानी से जोडने और Network Connection को प्रबंधित करने की अनुमती देता है. ध्वनी सूचक ध्वनी की मात्रा के रूप में अच्छी तरह से उप्योग अपने Music Player और ध्वनी सेटिंग्स समायोजित करने के लिए एक आसान तरीका प्रदान करता है. घड़ी सही समय प्रदर्शित करती है और केलेंडर समय और तारीक सेटिंग्स का उप्योग करने के लिए आसान तरीका उप्लब्ध कराता है. यूजर मेन्यू आपको अलग-अलग उप्योग करता हों और ओनलाइन सामगरी और उप्योग करता खातों के बीच परिवर्थन करने की अनुमती देता है. एक सत्र या सेशन सुचक सिस्टम सेटिंग का उप्योग करने, सौफ्वेर अप्डेट करने, प्रिंटर डिवाइस को लॉग करने के लिए सेशन विकल्प प्रदान करने, सेशन से लॉग आउट होने, कम्प्यूटर को पुनह आरंभ करने या पूरी तरह से बंद करने के असान तरीका उपलब्ध कराता है। इसलिए इस एपलिकेशन को देखा और इस्तेमाल किया जा सकता है। नेटबुक और लेप्टॉप उपयोग करताओं के लिए फायदे मंद होता है और इसे अधिक मुक्त वर्क स्पेस प्रदान करता है। उर्धवादर पट्टी के आइकन्स जो स्क्रीन के बाई तरफ होते हैं लॉंचर कहलाते हैं। जब यह लॉंचर चलाया जाता है तो यह सक्रीय आइकन्स के एप्लिकेशनों को आसान पहुँच प्रदान करता है। लॉंचर में सबसे उपर पहला आइकन डैश कहलाता है जो एक निरनायक होज वो मूल तत्व है। एक एप्लिकेशन को लॉंचर से रन करने अथवा पहले से रन हो रही एप्लिकेशन को प्रदर्श्रित करने के लिए एप्लिकेशन आइकन पर क्लिक करते हैं। Foreground में Application अपने आइकन के दाहिनी तरफ एक अकेले सफेद त्रिकोन के द्वारा संकेतिक किया जाता है Launcher के द्वारा Application जोड़ना और हटाना एक Application को जोड़ने के लिए Launcher के Application आइकन पर दाहिने क्लिक करके और Launcher के Lock का चैन करके Application को रन करें Launcher से एक Application को हटाने के लिए पहले Application आइकन पर दाहिने क्लिक करें फिर Unlock से Launcher का चैन करें Dash 1000 है जिसकी मदद से आप Computer पर Application वो फाइलों का तेजी से पता लगा सकते हैं वो उन तक पहुँच सकते हैं Dash का पता लगाने के लिए Launcher के सबसे उपर वाले आइकन जिस पर Ubuntu का प्रतीक चिन बना हो पर क्लिक करें Dash आइकन का चैन करने पर एक और विंडो खुलेगी जिसमें सबसे उपर Search Bar के साथ ही हाल में इस्तेमाल की गई Application, फाइल और Download का संग्रह भी होगा Dash आपको स्थानिय स्तर वसुदूर की सूचनाय खोजने की अनुमती देता है Dash की मुखे विशेशताएं Dash की दो मुखे विशेशताएं हैं फाइलें वफोल्डर ढूनना और Application को ढूनना Workspace आपको Application को एक समूह में करने की अनुमती है जो अव्यवस्था को कम करता है और Desktop Navigation में सुधार लाता है मूलभूत रूप से Ubuntu में चार Workspace होते हैं एक Workspace से दूसरे Workspace पर जाने के लिए Launcher पर Workspace Switcher पर क्लिक करें यह Application आपको एक Workspace से दूसरे Workspace पर जाने की अनुमती देता है Windows को बंद करना, अधिक्तम करना, न्यूनतम करना, वो बहाल करना न्यूनतम बटन विंडो को वर्तमान में दिखाई पढ़ने वाली स्क्रीन से हटा कर उसे Launcher में रखा देता है अधिक्तम बटन एप्लिकेशन को Windows की पूरी स्क्रीन पर फेला देता है Windows को बंद करने के लिए, विंडो के उपर बाइकोने पर दिये हुए Cross बटन पर क्लिक करें विंडो को Workspace पर इधर उधर ले जाने या हटाने के लिए, माउस के पॉइंट को विंडो के टाइटल बार पर ले जाएं और माउस के Buy बटन से क्लिक करें, तथा Buy बटन को दबाए रखते हुए, विंडो को खीचें विंडो का आकार बदलने के लिए, माउस पॉइंटर को विंडो सिरे पर या कोने पर ऐसे रखें, कि माउस पॉइंटर दो तरफा तीर में परिवर्तित हो जाएगा जिसे Resize आइकॉन कहते हैं, माउस के Buy बटन से क्लिक करें, तथा Buy बटन को दबाए रखते हुए, विंडो को खीचें कम्प्यूटर पर फाइल का पता लगाने के दो तरीके हैं सीधे Launcher के डैश के माध्यम से जिस फोल्डर में फाइल रखी गई हो का पता लगा कर उस तक पहुँचना या सामाने तह उप्योग में लाए जाने वाले फोल्डरों वहाल में ही प्रयुक्त फाइलों में फाइल वह फोल्डर टूल का प्रयोग करना Go मेन्यू सामाने तह प्रयोग में आने वाली फोल्डरों की सुची होती है Go में जाने के लिए अपने माउस को बार पर सबसे उपर ले जाएं और Go को चुने तब इस मेन्यू कम्प्यूटर पर क्लिक करके अपने कम्प्यूटर की फाइलें खोजें यदि आप Home Network स्थापित करते हैं तो आपको साजा की गई फाइल या फोल्डरों के लिए मेन्यू में आइटम मिल जाएगा Home फोल्डर का प्रयोग व्यक्तिगत फाइलों को संग्रहित करने के लिए किया जाता है यह है उप्योग करता के Login नाम से Mail खाता है इसमें बहुत सारे वे फोल्डर होते हैं जो इंस्टोलेशन के दौरान अपने आप बन जाते हैं इसमें Desktop दस्तावेज, Download, Music, संगीत, चित्र, Public, Templates और वीडियो शामिल है Nautilus File Manager जैसे Window के पास File वो फोल्डरों को खोजने के लिए Window Explorer होता है उसी प्रकार Ubuntu File वो फोल्डरों को खोजने के लिए Default रूप से Nautilus File Manager का प्रयोग करता है दीदी, Nautilus File Manager कहां है? Nautilus File Manager Window Desktop पर एक फोल्डर पर डबल क्लिक करो Nautilus File Manager Window खुल जाएगी Default विंडो में निम्न किशेशताएं होती है Menu Bar, Title Bar, Tool Bar, Buy a Pan वर दाया Pan Nautilus Navigate करने के निम्न पद है फोल्डरों के बीच निम्न करने के लिए Nautilus File Manager के बाय पैन में पुस्तक चिन्हों का प्रयोग करें वापस जाने के लिए Path Bar में फोल्डर के नाम पर क्लिक करें एक दिखने वाले फोल्डर पर डबल क्लिक आपकी उसे निविगेट करने में सहायता करेगा Nautilus के साथ फाइल को खोलने के लिए उसके आइकन पर डबल क्लिक करें अथवा आइकन पर दाया क्लिक करें और Open With के विकल्पों में एक को चुने Nautilus में एक नया फोल्डर बनाने वा सेफ करने के लिए पहले फाइल पर क्लिक करें और फिर Create New फोल्डर पर क्लिक करें उसके बाद बनने वाले डिफॉल्ड फोल्डर का नाम, Untitled फोल्डर को इच्छानुसार नाम दें यह Nautilus में सुरक्षित हो जाएगा फाइल या फोल्डर को कॉपी करने या प्रतिलिपी बनाने के स्टेप्स हैं पहले Edit पर क्लिक करें फिर Item पर क्लिक करें अथवा Right क्लिक करें और Pop-up मेन्यू से कॉपी चुने अब आप कॉपी की गई फाइल को इच्छित स्थान पर पेस्ट करें कई Nautilus Windows का प्रयोग करना आप निम्न प्रकार से कई Nautilus Windows भी खोल सकते हैं पहले फाइल बनाए तब New Window पर क्लिक करें यह नई विंडो खोलेगा और आपको फाइलों या फोल्डरों को दो स्थानों से ड्राग करने की अनुमती देगा नया टाब खोलने के लिए पहले फाइल पर क्लिक करें फिर New Tab फाइल की ब्राउजिंग के लिए प्रयोग किये जाने वाले स्थान के उपर दो टाब युक्त एक नई पंक्ती खुलेगी दूसरा पैन खोलने के लिए View पर क्लिक करें फिर Extra पैन पर यह आपको टाब या विंडो के मध्य स्विच किये बिना ही दो स्थानों पर एक साथ देखने की सुविधा देता है आप Nautilus या Dash का प्रयोग कर फाइल या फोल्डर को खोज सकते हैं पहले Nautilus में Go, Search for File पर क्लिक करें या Control के साथ F दवाएं फिर जो खोजना चाहते हों उसे टाइप करें डैश में सबसे उपर सर्च बार में आप केवल खोज का टर्म टाइप करें अबंटू में Libre Office सबसे अधिक लोकप्रिये Suite है जो Default रूप से स्थापित होता है यह भी वैसी ही कारे प्रणाली उपलब्ध कराता है जैसे के Microsoft Word, Excel, PowerPoint सिर्फ इसके की यह एक मुक्त स्वतंत्र सॉप्टवेर है इन सभी एप्लिकेशनों तक Launcher के द्वारा पहुँचा जा सकता है इसमें निमनगटक शामिल है जो दूसरे ओपरेटिंग सिस्टम में अलग-अलग नामों से पाए जाते हैं Writer, Word Processor, Clack, Spreadsheet, Impress, Presentation, Draw, Drawing Sheet, Base, Database, Math, Equation, Editor क्या मुक्त स्वतंत्र सॉप्टवेर के विशे में सीखना मज़िदार नहीं था? चलो, अब हम लोग मज़िदार कतिविधी में भाग लेंगे हाँ रोहन, आजकल मुबाइल फोन वद टाबलेट भी परसनल कम्प्यूटर के ऑपरेटिंग सिस्टम की खूबियां रखते हैं साथ ही साथ अन्य खूबियां जैसे टच स्क्रीन, सेल्यूलर, ब्लूटूथ, वाइफ़ाइ, जीपियस मुबाइल, नेविगेशन क्यामरा, वीडियो क्यामरा, स्पीच रिकोगनिशन, आवाज रिकॉर्डर, म्यूजिक प्लेयर व अन्य विशेशताएं अधिकांश मुबाइल फोनों में, एंड्रोइड, विंडोज अत्वा, सिंबियन ओपरेटिंग सिस्टम होता है हाँ, बिल्कुल, चलो यहां से शुरू करते हैं, कि एक मुबाइल फोन में विभिन सुविधाओं का प्रयोग कैसे करते हैं सबसे पहले यह सीखते हैं कि मुबाइल फोन से कॉल कैसे करते हैं कॉल करने के लिए की पैड पर फोन नमबर टाइप करें यदि आपके पास स्मार्ट फोन है तो होम स्क्रीन पर फोन आइकन पर जाएं और उस पर टाप दें आप स्क्रीन पर नमबर पैट देखेंगे, जिस नमबर पर आप बात करना चाहते हैं, उसे टाइप करें, उसके बाद बाई तरफ हरा बटन अथवा उत्तर बटन दबाएं, स्मार्ट फोन होने पर हरे बटन पर टैप दें, स्क्रीन तरशायगी कि नमबर डायल हो रहा है, कि कनेक्ट हो रहा है, इस तरह आप कॉल कर सकते हैं, कॉल समाप्त करने के लिए लाल बटन दबाएं, अथवा लाल बटन पर टैप दें, अब हम सीखते हैं कि कॉल का उत्तर कैसे दें, अथवा निरस्त कैसे करें, जब आपके फोन की घंटी बजे, तो उत्तर देने के लिए ह दाएं से बाएं स्वाइप करें हम पिछले मिलाए गए नमबर पर कॉल कैसे कर सकते हैं? आसान है पहले होम स्क्रीन पर बाएं तरफ के हरे बटन को दबाएं यह सभी डायल किये गए, प्राप्त किये गए, वह चूटे नमबरों की सूची दिखाएगा स्मार्ट फौन होने पर फोन आइकन पर टैप दें यह सभी डायल किये गए, प्राप्त किये गए, वह चूटे नमबरों की सूची दिखाएगा उसके पश्चाथ नमबर चुने और हरा बटन दबाएं इसी तरह स्मार्ट फौन होने पर नमबर पर टैप दें नमबर की डायल होने लगेगा। आप कॉल इतिहास इस तरह देख सकते हैं। पहले standby mode में menu दबाएं। स्मार्टफोन होने पर phone icon पर tap दें। तब call register या call इतिहास या call log चुने। उसके बाद यह प्राप्त call, छूटी call, डायल की गई call के तीन टाब दिखाएगा। फिर जिस टाब को आप देखना चाहते हैं, उस पर क्लिक करें। यह आपको call की सूची, समय, वतिति के साथ दिखाएगा। स्मार्टफोन होने पर सभी call एक ही सूची में दिखेंगी। हरा तीर प्राप्त call, नीला तीर डायल की गई call, वललाल तीर जूटी call, दर्शाता है। आप न को निम्न रूप से अनुकूल करते हैं। सबसे पहले फोन की मुख्य स्क्रीन में मेन्यू बटन दबाएं। फिर विकल्प मेन्यू में सेटिंग पर क्लिक करें। उसके बाद सेटिंग मेन्यू में साउंड या ओडियो विकल्प चुने। उसके बाद साउंड मेन्यू में वॉल्यूम विकल्प ढूंडें, रिंगर या रिंग टॉन में वॉल्यूम कंट्रोल पाए जाते हैं, अंत में स्पीकर विकल्प पर चुनें, व कीपाड को उपर नीचे कर वॉल्यूम लेबल सेट करें, आपके स्मार्टफोन में आवाज नियंत्रित करने वाले बटन बाहर होते हैं, मात्र इधर उधर दबा कर आवाज की प्रवलता नियंत्रित की जाती है, आप नया संपर्क ऐसे जोड सकते हैं, जब फोन स्टांडबाई मोड में हो, तो मेन्यू दबाएं, स्मार्टफोन होने पर फोन आइकोन पर टाप दें, तब मेन्यू विकल्प में अपने फोन की फोन बुक पर जाएं, यह होम स्क्रीन पर फोन के एक चित्र अत्वा शब्द फोन, फोन बुक या संपर्क से दिखाई गई होगी, अब उपलब्ध विकल्पों में नियू कॉन्टाक्ट का चैन करें, पहले जिस संपर्क को आप जोड़ना चाहते हैं, उसका नंब फोन में उप्युक्त स्थानों पर अपने मित्र का पहला वांतिम नाम लिखें, तब उसे संरक्षित करने के लिए सेव या एड़ टू कॉन्टाक्ट दबाएं, टाप देना सुनिश्चित करें, अब नया संपर्क अपने मोबाईल में जुड़ जाएगा, फोन में पहले स संरक्षित संपर्क के विबरण में एडिट करने के लिए संपर्क का नाम चुने, एडिट का चैन करें, टाप दें, सही विबरण टाइप करें, और फिर सेव का चैन करें, टाप दें, अब मैं आपको सिखाती हूँ कि संदेश कैसे भेजते हैं, पहले स्टान्बाइ मोड म मेन्यू दबाएं, तब संदेश सेवा, फिर लिखित संदेश, फिर संदेश बनाएं का चैन करें, एक स्मार्ट फोन में होम स्क्रीन पर मेसेजिंग आइकन ठूंडें, उस पर टाप दें, आप देखेंगे कि संदेशों की सूची खुलेगी, संदेश बनाएं, संदेश बोडने के लिए विकल्प का चैन करें, फिर इंसर्ट ऑबजेक्ट दबाएं, स्क्रॉल कर नीचे वांचत पिच्चर या ऑबजेक्ट आएं, व्यू फिर इंसर्ट दबाएं, नियत स्थान पर प्राप्त करता का नमबर लिखें, अत्वा यदि आप सुरक्षित किये किसी संपर्क को संदेश भेजना चाहते हैं, तो फोन बुक पर क्लिक करें, संपर्क का चैन कर ओके पर क्लिक करें, स्मार्ट फोन में प्राप्त करता के नाम के कुछ अक्षर टू कॉलम में लिखें, आप देखेंगे कि कॉन्टाक्ट बुक से नामों की सूची प्रकट मुख्य सूची पर वापस आने के लिए समाप्त या निरस्त पर क्लिक करें, टाप दें, आप अपना संदेश ऐसे पढ़ सकते हैं, जब आपको संदेश प्राप्त होता है, तो आप होम स्क्रीन में सबसे उपर लिफाफे का निशान का आइकन देखेंगे, आप स्क्रीन प द्वारा इंटरनेट का प्रयोग कर सकते हैं? बिल्कुल रोहन, तुम कर सकते हो, यह तो बहुत अच्छा है, मुबाइल फोन द्वारा इंटरनेट का प्रयोग करने के लिए हमें क्या चाहिए होगा? और वाइफाई, फोन द्वारा इंटरनेट तक पहुँशने के लिए डेटा सेटिंग के साथ मुबाइल सर्विस प्रोवाइडर से एक खाता, बहुत सारे मुबाइल फोन डाटा एकाउंट सेटिंग के साथ ही आते हैं, यदि आपका नहीं है, तो आपको सेवा प्रदाता मेन्यू के सेटिंग मेन्यू पर नविगेट करें, स्मार्टपोनों में यह है अप्स मेन्यू के सेटिंग आईकाउन के माध्यम से या कभी-कभी नोटिफिगेशन बार के माध्यम से किया जा सकता है। सेटिंग मेनियो में आपको वारलेस वर नेटवर्क सेटिंग्स खुजनी होगी। ज्यादतर उपकरनों में More या More Settings बटन जो भी उपलब्द हो उस पर क्लेक करें। जब वारलेस और नेटवर्क सेटिंग हो जाती हैं तो आप इंटरनेट, वाइफाई या मोबाईल नेटवर्क के माध्यम से जोड सकते हैं। वाइफाई से जुड़ने के लिए निम्न पदों का अनुसरन करें। पहले सेटिंग विकल्प से अत्वा नोटिफिकेशन मेनियो में वाइफाई बटन को क्लेक करके वाइफाई विकल्प को चालू करें। तब आपको उपलब्द इंटरनेट, नेटवर्कों की सूची दिखाई देगी। यदि आपने वाइफाई नेटवर्क पहले से ही सेव कर रखा है, तो यह है आटोमेटिक ही जुड़ जाएगा। अन्य था आपको वाइफाई नेटवर्क जिसे आप जोड़ना चाहते हैं चुनना होगा। यदि पासवर्ड की आवशकता हो, तो उसे इंटर करें और connect पर क्लेक करें। इंटरनेट का उप्योग करने के लिए इंटरनेट ब्राउजर का उप्योग करें। इंटरनेट के लिए मोबाईल नेटवर्क जोड़ना। पहले wireless वो network विकल्प में अधिक सेटिंग या more सेटिंग विकल्प पर जाएं। तब mobile network पर क्लिक करें। वहाँ आपको mobile data checkbox को चेक करना होगा। अब internet तक पहुँशने के लिए internet browser का उप्योग करें। Keypad आधारित फोनों में भी हर कोई बड़ी आसानी से internet का उप्योग कर सकता है। पहले menu में जाएं फिर internet चुनें तब या तो home page का चैन करें अन्य था home screen में शूने को कुछ ख्षण के लिए दबा कर रखें। उसके पश्चात web address इंटर करें और go to address का चैन करें। तब address इंट सर्च कर रहे हूं तो सर्च का चैन करें और खोजे जाने वाले विशे को दर्ज करें। और सर्च का चैन करें। मेरी मोबाइल में रेडियो है। मैं उससे कैसे सुन सकता हूं। रेडियो सुनने के लिए पहले standby mode में menu दबाएं। तब मीडिया और फिर radio पर जाएं। स्मा उसके बाद automatic अथवा manual tuning विकल्प का चैन करके जो radio चैनल आप सुनना चाहते हैं का चैन करें। चैनल सेव करें का विकल्प चुन्ग चैनल सुरक्षित करें। तब उपर नीचे स्क्रॉल कर volume सेट करें। रेडियो बंद करने के लिए विकल्प फिर बंद करें का चैन करें टाप दें। मुझे यह भी बताने दें कि mobile phone पर गाना कैसे बजाते हैं। पहले standby mode में menu दबाएं। तब फोन में उपलब्द application को देखने के लिए multimedia menu खोलें। music application, media या gallery के रूप में दर्शाया गया हो सकता है। तब music या sound का चैन करें। स्मार्ट फोन होने पर menu में रेड अब्द गाने ब्राउस करें वो उन में से अपनी device पर बजाने के लिए एक का चैन कर बजाएं। गाना बजना रोकने अथवा उसे पुनह बजने देने के लिए play, pause play को डबाएं, tap दें। एक ही बटन play और pause के लिए कारे करता है। music player से निकलने के लिए बाहीं तरफ के ल बटन को डबाएं। स्मार्ट फोन में pause बटन टाप दें। आपको अपने फोन पर गाने स्टोर करने के लिए memory card की आविशकता होगी। अब यहां कुछ तरीके हैं कि mobile phone से फोटो कैसे लें। पहले standby mode में menu दबाएं। तब media चुने और फिर camera चुने। स्मार्ट फोन होने पर camera icon ढूंड कर उस पर tap दें। तब display screen को view founder की तरह प्रयोग करें। उपर नीचे खिसका कर zoom in और zoom out कर सकते हैं। स्मार्ट फोन में अपने उंगलियों की चुटकी को फैला कर अथवा सिकोड कर, screen को फैला कर display का आकार बड़ा वचोटा कर सकते हैं। फोटो लेने के टाप कर photo कीजें। सेव बटन को दबा कर photo सेव करें। स्मार्ट फोन में photo, album या gallery में swim ही सेव हो जाती है। यह कुछ तरीके हैं जिससे video record किया जा सकता है। मैनियों में जा कर photo और फिर video camera का चैन करें। स्मार्ट फोन होने पर camera icon पर टाप दें। तब screen के प्रदर्शन को view फाउंडर की तरह प्रयोग करें, जूम इन और जूम आउट करने के लिए उपर नीचे स्क्रॉल करें, स्मार्ट फोन में अपनी उंगलियों की चुटकी को फैला कर अधवस्य कोड कर से स्क्रीन पर प्रदर्शन क्षेत्र का आकार बदल सकते हैं, रिकॉर्डिंग चालू कर फिर से टाप दें, सनरक्षित करें, बटन को दबा कर फोटो सुरक्षित करें, स्मार्ट फोन में फोटो, अल्बम या गैलरी में स्वेम ही सनरक्षित हो जाती है, मोबाइल फोन वा स्मार्ट फोन, तीवर गणना के लिए उप्योगी हैं, यह कैसे संभव है? कैलकुलेटर के द्वारा कैलकुलेटर प्रयोग करने के तरीके हैं, पहले स्टैंडबाइ मोड में मेन्यू दबाएं, तब और फिर कैलकुलेटर का चैन करें, स्मार्ट फोन होने पर में कैलकुलेटर आइकॉन मेन्यू में ढूंडे और उस पर टैप दें, फोन के नंबर पैड का प्रयोग कर नंबर लिखे, फिर जोडने, घटाने, गुणा करने वभाग फंक्शन का चैन करे, फिर दूसरा अंक लिखे, उत्तर जानने के लिए बराबर का चिन्ह दबाएं या टाप दे, धन्यवाद दीदी, आपके कारण मुझे मोबाइल फोनों के बारे में इत टाबलेट कम्प्यूटर के छोटे, हलके और अधिक प्रवंधनिय रूप हैं, फेतार रहित वले जाने योगे यंत्र हैं, जिनमें सूचनाओं तक पहुशने के लिए अथवा प्रोसेस करने के लिए स्पर्श इन्पुट की तरह प्रयोग होता है, टाबलेट में वह उप टाबलेट मुख्यता दो भागों में बांटे चा सकते हैं, फोन सुविधा के साथ तथा कॉल सुविधा के बिना, टाबलेट जो कॉल सुविधा के साथ होता है, उसमें सिम कार्ड के लिए खांचा बना होता है, आपको कॉल करने के लिए, प्राप्त करने के लिए तथा सं प्राप्त करने के लिए गाने सुनने के लिए, फोटो खीचने ववीडियो बनाने के लिए, वीडियो देखने के लिए, इपुस्तके पढ़ने के लिए, इंटरनेट चलाने के लिए, इमेल भेजने वप्राप्त करने के लिए, म्यूजिक फोटो ववीडियो अन्य से साज़ा करने के लिए, निमन तरीके से टाबलेट पर म्यूजिक सुना जा सकता है। सर्वप्रथम एप्लिकेशन मेन्यू पर जाएं। तब म्यूजिक पर टाप देकर पार्ष या बैग्राउंड संगीत इंटरफेस को एंटर करें। अब आपको म्यूजिक फाइल सुची को हाल ही में अल्बम कलाकार, गीत, प्ले लिस्ट या शैलियों में उचित विकल्प का चैन करके वर्गिकरित कर सकते हैं। फिर गानों को एक सेकिंड के लिए दबाएं, टाप दें जिससे विकल्प मेन्यू प्रकट हो जाएगी। इसके बाद आप प्ले, अड़ टू प्ले लिस्ट, शॉप फॉर आर्टिस्ट, डिलीट या सर्च विकल्पों में से किसी एक का चैन कर सकते हैं। तब प्ले पर टाप देकर पार्श्व संगीत इंटरफेस को एंटर करें और फिर बजाने के लिए गानों पर टाप दें। निम्न तरीके से टाबलेट में फोटो खीची जा सकती है। सर्व प्रथम एप्लिकेशन मेन्यू पर जाएं और कैमरा आइकॉन पर टाप देकर कैमरा इंटरफेस को एंटर करें। तब फोटो मोड चुन्ने इच्छित फोटो मोड पर टाप दें। कैमरे को विशे की और केंदरित करें। आटो फोकस को सक्रिय करने के लिए स्क्रीन पर किसी स्थान को छुएं और दबाई रखें, फोटो लेने के लिए उंगली उठाएं, टाबलेट से वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए सर्व प्रथम एप्लिकेशन मेन्यू पर जाएं और कैमरा आइकॉन पर टाप देकर कैमरा इंटरफेस को एंटर करें, तब वीडियो म चुनने के लिए फोटो मोड में पसंद किये हुए आइकॉन पर टाप दे, कैमरे को विशे की ओर केंदरित करें, टाप देकर रिकॉर्डिंग शुरू करें, रिकॉर्डिंग बंद करने के लिए टाप दे, फोटो वर रिकॉर्ड किये गए वीडियो मिटाने के स्टेप्स हैं. जिस photo या video को आप मिटाना चाहते हैं, इसे खोजें. Trash icon दिखाई दिये जाने के लिए screen पर tap दें. Photo या video को मिटाने के लिए इस पर tap दें. आप photo और video इस तरह देख सकते हैं. पहले album ढूंड कर उस पर tap दें. फिर जिस photo या video को देखना चाहते हैं उस पर tap दे। आगे की अत्वा लिस्ट वियू का प्रयोग कर जिस वीडियो को आप देखना चाहते हैं उसे खोले। जिस वीडियो को आप देखना चाहते हैं उस पर tap दे। यदि प्लेबैक नियंतरन प्रदर्शित नहीं हो रहे हैं तो उन्हें देखने के लिए स्क्रीन पर टाप दें। वीडियो रोकने के निम्नपद हैं। जब वीडियो चल रहा हो तो प्लेबैक नियंतरन देखने के लिए स्क्रीन पर टाप दें। उसके बाद वीडियो को रो प्लेबैक नियंतरण देखने के लिए स्क्रीन पर टैप दें। इसके बाद वीडियो को तेजी से आगे ले जाने के लिए प्रोग्रेस बार मारकर को डाइं और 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 पीछे ले जाने के लिए बाइं और खीजें। टाबलेट में इबुक पढ़ने के लिए पहले टाबलेट में इंस्टॉल किये हुए डिफॉल्ट बुक रीडर पर जाएं। फिर बुक रीडर आइकॉन पर टैप दें। उसके बाद पूर्वस्थापित किताबों में से जो किताब पढ़नी हो उसका चैन करें। फिर प्रारंब करने के लिए बुक्स आइकॉन पर टाप दें। मैंने सुनाए कि आप टाबलेट से इमेल बेज वो प्राप्ट कर सकते हैं। इंटरनेट ब्राउजर आइकॉन पर क्लिक करें। फिर इमेल आइकॉन पर क्लिक करें। एक विंडो खुलेगी जिसके शीर्ष पर एक शेतिश बार होगा। जिस इमेल सर्विस प्रदाता का उप्योग करना चाहते हों। उसका यूरल एंटर करें। उदाहरन के लिए www.g email.com अब दिये गए स्थान पर यूजर नेम वह पासवर्ट डालें। वह साइन इन पर टाप दें। यहाँ इस प्रष्ट पर कम्पोज या राइट निव पर टाप दें। नई विंडो में सेवा में केक शेत्र में प्राप्त करता का इमेल आइडी एंटर करें। विशे के जब आपको कोई email प्राप्त होगी तो स्क्रीन पर सबसे उपर एक लिफाफा बन कर आएगा। आइकॉन को देखने के लिए स्क्रीन को नीचे खिसकाएं। यथा क्रम मेन्यू में email भेजने वाले के आइकन पर जाएं। अब आइकॉन पर टाप दें। स्क्रीन पर आपका पर स्थापित File Manager का प्रेयोग करें या तो Home Screen पर स्थित Online Search Engine का प्रेयोग करें। File Manager का प्रेयोग करके, Home Screen पर File Manager या File Browser आप ढूंडें। उस पर टाप दें। यह सबसे उपर My File दिखाएगा। सूची से बांचित फाइल या फोल्डर को ढूंडें। उसे खोलने के लिए उस पर टाप दें। Search Engine का प्रेयोग करके, Home Screen पर Magnifying Glass की तरह दिखने वाले Search आइकॉन को ढूंडें। उस पर टाप दें। जिससे एक नई विंडो क्रकट होगी। आप देखेंगे कि उस पर एक शैतिच टाप में Search लिखा होगा। उसमें जो सूचना आप ढूंडना चाहते हैं उसके पहचान शब्द लिखें। Online Search का परिणाम स्क्रीन पर आजाएगा। इसको खोलने के लिए वांचित पर टाप दें। Right New Icon खोजें जो की स्क्रीन पर एकलिफाफे के साथ जमा के चिन अथवा पैंसिल के साथ जमा के चिन द्वारा प्रदर्शित किया गया होगा। उस पर टैप दें। टू कॉलम में प्राप्त करता के नाम के कुछ शब्द लिखें। आप Contact Book से कुछ नामों के सूची देख संबंदित आइकॉन पर टैप दें। आप फाइल, दस्तावेस, फोटो या म्यूजिक फाइल अपने संदेश के साथ जोड सकते हैं। Send आइकॉन पर टैप दें। आपका संदेश बेज दिया जाएगा। इस प्रकार आप प्राप्त किया हुआ संदेश पढ़ सकते हैं। जब आपको संदेश प्राप्त होगा, तो स्क्रीन के उपर आपको Messaging आइकॉन दिखाई देगा। अत्वा Home Screen के Messaging आइकॉन पर एक अं जब आपको संदेश आप पढ़ना चाहते हों, उस पर टैप दें। नेटवर्कों की सूची दिखाई देगी। आपको Wi-Fi नेटवर्क चुनना होगा, जिससे आप जुनना चाहते हैं। यदि पासवर्ड की आवशिक्ता हो, तो पासवर्ड डालें और Connect पर क्लिक करें। इंटरनेट ब्राउजर का प्रयोग कर इंटरनेट चलाएं। आप ट टाबलेट के द्वारा इंटरनेट से जोड़ें। आप नोटिफिकेशन बार को नीचे खीच सकते हैं। और Mobile Data विकल्प का चैन कर सकते हैं। या आप Wireless Network विकल्प में More Settings में जा सकते हैं। तब Mobile Network बटन पर क्लिक करें। जहां आपको Mobile Data चेक बॉक्स को चेक करना होगा। ए आपका टाबलेट Mobile Network प्राप्त करना शुरू कर देगा। इंटरनेट चलाने के लिए इंटरनेट ब्राउजर का प्रयोग करें। दीदी, आपने का था कि कुछ टाबलेट फोन की तरह भी प्रयोग किया जा सकते हैं। हम यह कैसे कर सकते हैं। जब आपका टाबलेट बंद हो तो आपको उसके सिम कार्ड स्लोट में वैद जी एसम सिम कार्ड डालना होगा। चलो हम देखते हैं कि टाबलेट से फोन कॉल कैसे कर सकते हैं। होम स्क्रीन पर रिसीवर आइकॉन पर टाप दे। आप जो फोन करना चाहते हैं उसके नमरों को दबाएं। रिसीवर आइ निम्न पदों का अनुसरन करें। पहले अपने टाबलेट की फोन बुक अथवा संपर्क सूची में जाएं। फिर उस नाम को खोजें जिससे आप बात करना चाहते हैं। उसके बाद जिसको संपर्क करना है उसके नाम पर टाप दें। फिर जिससे संपर्क करना है उसके न आप टाबलेट को जिस भाशा में चलाना चाहते हैं उस भाशा का चैन कर सकते हैं। चलो अब हम टाबलेट में भाशा नियत करना सीखें। पहले application menu में setting पर tap दें और सूची में से भाषा वो enter करें का चैन करें फिर भाषा पर tap दें और आप भाषाओं की सूची देखेंगे उसके बाद वांचित भाषा पर tap दें और वह भाषा तुरंत ही set हो जाएगी यही पर आप कीबूर्ड की भी वह भाषा चुन सकते हैं जिसे आप input करते समय स्क्रीन पर देखना चाहते हैं तिथी वस समय नियत करने के लिए निम्न पदों का अनुसरन करें application menu में setting पर tap दें और सूची में से तिथी वस समय का चैन करें automatic को चुने जिससे तिथी वस समय स्वतह network का प्रयोग करते हुए set हो जाएगा अथवा automatic को निरस्त करके अपने अनुसर सेट करें दी दी आप मुझे tablet में application को install करना सिखा सकती है हाँ बिलकुल application या app टाबलेट की मुखे विशेशताएं होती है जो आपके सेवाएं प्राप्त करने के रास्ते और भी आसान बना सकती है टाबलेट में नए application को पाने के तरीके पहले टाबलेट के menu विकल्प में जाए और फिर menu में play store विकल्प पर tap दे यदि शुलक रहित application है तो आप केवल install बटन पर tap दे और आपका टाबलेट स्वता application को download वो install कर देगा यदि एप का मूले है तो आप एक क्रे करें का बटन देखेंगे जिसको दबाते ही एक pop-up box खुलेगा जिसमें यह सवाल हुगा कि क्या आप app खरीदना चाहते है हां का विकल्प चुनकर जिसकी पुष्टी किये जाने पर आपको debit card या credit card की जानकारी वबुगतान का विवरन भरना होगा फिर application को install करने के लिए screen पर आने वाले निर्देशों का पालन करना होगा अभी के लिए इतना ही रोहन क्या mobile phone वट टाबलेट के विशे में जानना मज़ेदार नहीं था क्या हां बिलकुत हादीदी बहुत सा धन्यवाद अब मैं mobile phone वट टाबलेट के विशे में बहुत जांग गया हूँ यह कोई समस्या नहीं है अब हम लोग मज़ेदार गतिविधी में भाग लेते हैं